यह में व नित्य परोक्ष तरले शुर्द बी प्रातिभास रातिभास क्यां ब्रतव अनध्यासे पी अजिश्थान विसे के वर्त्य व्यक्त चैतनी यह अध्यासे थी नाकाप्यन पत्ति ही ठीक इसी प्रकार से जैसे है आपने लिया कि धर्म का आदियों का अपरोक्ष है एक रस ब्रह्मु में ही परोक्ष वो तो धर्मादी भी है फिर भी कोई आपती नहीं है यहीं का ज्यान किसा अध्यास समंधोने में कोई दिक्कत नहीं है कि वह जिस चैतन्य में वकल्पित है वह अध्यस्त है तीताधी पदार्थ परोक्ष पदार्थ वह चैतन्य में ही अनमित्यादी रुपा ज्यान अध्यस्त है इसे अनमिती में बले वन्य अध्यस्त नहीं है ज्यान में कि अनमिती ज्यान जिस अध्यस्ताई चैतन्य में अध् जैसे वह उशी प्रसेव मेव कहा दिया, नित्य परोक्ष दरमादी, समृतिस्तर अबी और समृतिस्तर में, तीसरा, प्राथि भासि र्शा, प्राथि भासिक्याम, यह ती मुख्य दोश्डिया तो उसने, प्रादि भासिक की प्रतीती में वृत्तव, अनध्यासे अपी, इस दिलिंग प्रोकर जे, प्रादि भासिक्यां वृत्तव, मने वृत्तिक ज्यान में अनध्यास होने पर भी, अधिष्ठान विशेक वृत्ति अधिवेक्टि चेतन ये, अधिष्ठान विशेक जो वृत्ति अगिव्यक्ति चेतन अजिस्टान मने यहाँ परले रहे आप मने इदम आवचिन चेतन परोक्षस्तल में वी क्या होता है परवत्न वन्नी को देखरे आप मालो परवतावचिन चेतनी में वन्नी परतो वन्नी माल इदम रजितम में इदमावच्छन चेतनी में रजत को दिख रहे हैं आप और वो जो चेतन है कहां उसमें जब व्यक्त चेतन कौन है पशुद्य है शद्वें सारी चीजे है इसके आजिश्टान विशेक वृत्ती में जो अभी व्यक्त चेतनी है उसी में सब का ध्यास होता है मैं इदमावच्छन चेतनी में ही रजत का ध्यास और रजत अज्ञान का भी अध्यास होता है समृति में इसी प्रकार से समृत्यादिरुप वृत्ति समृतिरुप वृत्ति अनुमितिरुप वृत्ति इससे अवच्छन जो वृत्ति है तद्वारा क्या हो जाएगा उसमें जो चेतने हैं उस चेतने में ही सव्मारीमान पदा रहतो अनमित्यादी पदा रहतो परोक्ष उनका ध्यास मना जाता है यहिके इसे कोई दोश न ए प्रत्वी पर बंदरी चल रही है उस बंदरी के पीट पर हो है तो बच्चे का भी आधार तो प्रत्वी माना जाएगा प्रकासक को को हुए प्रकासक को हम घ्यानों बाहनते चछेत्न मात्र को नहीं अधिष्ठान चैतनी को हम ज्यान शबसे नहीं कहेंगे, पुर्पक्षा मानना है, वह कता है, जो चैतनी प्रकाशन किया है, वो मानुगा, भासते चा, अविद्या वृत्ति प्रतिम्पित चैतनी न, प्रकाशन किसने किया, अविद्या वृत्ति प्रतिम्पित चैतनी न, उ उसको हम ज्ञान शर्षभ से खहेंगे अव उसमें जो रजत अद्यस्त नहीं है एक ज्ञान में इल्म आवच्न एक इसमें प्रकाशक ज्ञान कोई और है एक दिस्त कोई समय ढूंढ poem दिनिह बनता है ऐसा जब कहता इतिन वाच्चम कहेंगे विशीनी ज्याने विश्यस्यद्यासक कथम इसलिए आजा विशी पूता जो ज्यान मने प्रकाशक पूता जो ज्यान विशीनी ज्यान मने विशे को प्रकाशन करने वाला जो ज्यान जो चेतनिया उसमें विशियस्य अध्यास कथम, उसे विशियक अध्यास कैसे हो रहे हैं बताओ, किसी चेन्नों इतने चवाच्छम, एक आवच्छन एव अपरावच्छे तेना निरपेच्छो पादिरी वात्र बेदकत्व बावात, कदे एक आवच्छन, एक मने शुक्ति रूपा, इदम आवच्छन जो चेतनी, इदम अशा आवच्छन जो चेतनी हैं, उसमें ही अपरावच्छे देना, दूसरा कोने, आविद्यावरती, प्रुप्य आवच्छे से, जो चेतनम कह रहा हूं, वह चेतनी इदमाशी चेतन से एक ही में दो उपादी है, वह आविद्यावरती अवच्छन जो चेतन कब अभी व्यक्त होगा, जब उस इदमाशी चेतनी में रजत बना तब कहोगे न, पहलत अविद्या का रूती इदमाशी चेतनी में गई है, वर्ती कहा गई, इदम में, शुक्ति को देखने का प्रय अला बना अविद्यावर्ति, और वो गया इदमाशावच्चिन चे वास समने में, उसके आवण भंग नहीं कर सका, तम वावसर रजत का निर्मान किया है, इसलिए चेतन उसके साथ गया और मिला हुआ है, इदमाशावच्चिन चेतन में कह रहा हूं, उसी देश में अविद विद्यावची चेतन उस इदमाशावची चेतन का आवण को भंग न कर पाने पर उहां रजत आकारणुति भी बन गई रजत भी बन गया और अस रजत को प्रकाशन किया विद्यावची चेतन ने अते वह सभी के सभी एक ही देश में हैं भिन्न देशस्त भिन्न उपादी या भिन्न कालस्त भिन्न उपादी उनके द्वारे चेतन में भेद माना जाता है एक देशा अवच्छे जेना उरोत तरक्षन रुपी काल को ले कर गए मने एक काली माना जाएगा उसको पहले से इदमावचिन चेतन है वहाँ पे शुक्ति पले से पढ़ा है अज इस टांटरम चेतने में इसे इदमावचिन चेतन पले से पढ़ा हुआ था और उसको देखने के लिए आप प्रयास की है आप या विद्या वृत्ति निकली यहां से विद्या के कारिवटा वृत्ति अंतकर्णस निकल करके उस पुरह देश में चला गया वहाँ जाक करके शुक्ति उक्रण करने के प्रयास मही विफल हो गया भाम्दान्धकाराजी दोश हो जाए चाक चिक यह दोश होते हैं। ब्रहमज्ञान होंगा। ज़ता है उन्य जाता हैं। ज़ता हैं तो भी घटको घट देगां। वह भृत्ति निकल गया हैं। पहुंचर में पहुंचर सन्य करशा हैं। विद्या निर्पेक्षुपाद्यूं के समान और भेदकत्व अभावाद कि अविद्यावर्ति के लिए पेक्षत है इदम ना होता अविद्यावर्ति निकलती नी इसलिए अविद्यावर्ति रुपव उपाधी इदम रुपी उपाधी का पेक्षा कर रहा है निरपेक्षतनों पाधिया नहीं है तब भेच हो जाएगा घटावचिन चेतन चतनी में भेद मान लेते हैं जो आप एक शोग घया है वह पर चतनी का भेद हम नहीं मानें अपादी चतनी में अलग लक उपादी होती आलग ज्ञान होता तो बाता लगता ज्यान तो नहीं रहा है अएंगा टैम पठा दो पादी भेद हो गै rapture दो बिन ज्ञान हो गया इसलिए इदम रूपा उपादी, हवित्या वित्ती रुपा उपादी, उस उद्पन जो रजत रुपा उपादी और रजता कार ज्ञान र्पादी ये सारे के सारे एक ही जगप परे सुक्ति देश में और हैं सारे मिलकर के मुझे एक ज्ञान पैदा कर रहे हैं इदम रजतम एक फल है अन्य फल भी नहीं है इसलिए हमारे सिद्धानते हैं निरपेक्ष उपादियों के समान ये भेदकतिन में नहीं रहता है अत्र भेदकत तफावात वो भी और उपादियों हो शुक्द देश एवसत्पात कि दोनों उपादियां शुक्द देश में है आते वा अभियुक्त ही फलेक्याद अईक्यम ज्ञानस्य उच्छत है इसलिए अभियुक्तों के द्वारा अभिव्यक्त चैतनी का एक होने पर वा उत्पन ज्ञान को भी एक ही मानते हैं अनेक ने मानते हैं कौने वा भियुक्त विवरनकार पोर प्रिश्टिक में है विवरनकार ने भी कहा है एक फलम मिती विश्यावच्छिन्नम ही फलम अभासते वा पर रग एक फलम मिती एक फलम उस पर राख्या की एक फलम का मतलब गया विश्या वच्छिनम ही फलम अभासते नग ज्याना वच्छिनम हमेशा फल विश्या वच्छिन ही भासित होता है ज्याना वच्छिन करकर नहीं होता इसलिए हमारे यह विवसाय ज्यान पहले होगा उसके बाद एक अनविव provided some जयाषाए चतन्हे घ्टकौल प्रकाशन कर दिया उसको प्रकाशन दूसरे के जुरृत है उनके स्थीयाएं क्या एक है प्रकाशन रेंगे प्रकाशन हो फिर उसका भी प्रकाशन थे करें आ प्रकाशन थे जयाद किया दूसरे की जुरूत में यान। कि यह नों यह मानते हैं हमारे अलग जरूत नहीं है कि जो अजिस्टान चेतनी है अभिव्यक्त हुआ यतकी इंचित उपादी में उपादी की महिमा सही वह अभिवक्त चेतनी ही सगल चीचों को प्रकाशन कर देता है अलग-अलग हमें अनेक अभिवक्त चेतनी के अभिवक्त चेतनी के द्वारा तत्काली उपसित उपादियों में से जो भी विशय होगा उसी को प्रकाशन करेगा उपादियों को नहीं पताएगा इसले आपको क्या ग्यान हो इदम रजदम ये तो नहीं है इदम, अविद्या, अविद्या, उत्पन्न, चेतन्य, अविद्या, अविद्या, अविद्या का नाम नहीं है ना विद्या का नाम है इदम, अविद्या, अविद्या का नाम है इदम, अविद्या, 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 नहीं होता है पर अंगाट ग्यान हुआ आपको मोश्किया चलो गए कहीं और ग्यान है पर आपको घटके ग्यान है मेरे और खटके ग्यान हैं जरु कियां तर्फशे के वाई oste Το नहीं की जर्फपर काउस से नहीं ने भीनी में इसพर्काशित वहाई इस चीज़ को जानता हो, इतनी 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 इ विषियावच्छन ग् authent ग्हानलवा座 सिद्ध होता है विषियावच्छन एक ऐ विषिय कही होता है विषियावच्छन चैस्टन पूरे YOU TH tutaj क्वाओे रória के अधिश्धन के बात थोठी है एप एफए ये आडिस्टान के दूड़ी हो रही है अभी वक्ते । अभिवक्त चेतन म्हानमने अभिवक्त चेतन . और उपाधी49 अभिवक्तो गानी. सामेजते तो ही पहले बेल चुके है अजिस्टान अलग है हमारा प्रकाशक अलग है अजिस्टान तो पहले से रहे गा ही अब्जित चितन को आप किसी तर से अविद्या वर्ति लाओ या बुद्धी वर्ति को कुछ भी को बात एक ही है उपाधी के विए अभी वक्तो गानी सिधी इसी बात है इसने पहला कहा आपको इससे पूर प्रकाटक में क्या कहा था प्रकाशक अक्त्व के लिए मुझे उपाधी की जुरुत है अजिस ठानत पे के लिए उपाधी की जुरुत नहीं है प्रकाशक नहीं है बात की जुरुत है सिधे शब्द हम लोग कमा देते है उपाधी मैं वभ्यक्त वहल होता है उपाधी वर्तमाती जुरुत है Гटी जो, बागी सब निमित काने आपाधन की बन रहे हैं। न्यानूँ पंधे कवारी बन शोट क्विवी पशलोंगार जुरोंगों न्यानूराश लुड़ेक जरनाूराहा है विधा क्नायाशी अविधा नंदुबाट उसकार मेए कपुरन याई बही अविद्या का कारी बनाऊ ओवु अवद्या निमय उत्पन किया है। आवण भंकर ने गया नहीं कर सका। तो जो आविद्या वृत्य हएं से गई यह वह अंशत्र त्रयात्मिक है सत्वरजतम। जित्रमश रजजतम। और रजोन से उसकी प्रावते के इच्छा हुई प्रवर्तियादी और उसके सत्वान से उसका प्रकाशन हुआ यह जो पादमिया व्यवस्ता दे रहे हैं ज्यान में आया का कहिए बात इदम रज़तम इतने ही तो ग्यान है फल इतær ही ने गलाव गए दम रज़तम इसे कहते विश्यावचिन चेतनम इब फलाम नग्यान आवच्छिनम विश्ययस्चा सत्वमिध्या वस्तन और अन्योन्यात्म गत्या एक ताम आपन अहां और विशेसम क्या लेंगे हमेशा सत्य और मित्य का मिथुनी करणी है के वज सत्य विशे नहीं होता क्यों मित्य वसे विशे नहीं हो सकता इसे घटावचिन चेतन या घटाकार वुद्यवचिन चेतन गहो उसकी विना वो विशे भी नहीं बनेगा अन्यवन इध्यास की विना तेना एक विशे अवचिन फलाइकत्व पाधो इसे एक विशे अवचिन चेतन का जो अवचिन जो फल है एक विशे अवचिन फलाइकत्व उपाधो उस उपाधी में सत्य और मित्या ज्ञान द्वय में भी एकम इती उपचरियत है इस बाद दो ज्ञान है एक इदमावच्चिन चितन नाम का ज्ञान है एक दूसरा रजतावच्चिन चितन नाम का ज्ञान है एक सत्य है एक मित्य है दोनों को हम एक त्टन उपचार करेंगे कि दोनों एक देश, शुक्ती देश में ही एकी बूत हो गया है फलकान वास्तावीकर भगन आअवरन वाला चित होता है सप्रकास तुलक्षणे आउडबंगे चित एव फलतवात कि सप्रकास लक्षणन वाला वह जआउडबंग ओने परनबोग होने वाला चिते एवपलतबाद चुत में ही हम von फलत के विचार करते हैं इसलगे हमारे हमत्में चेतन ने मेवप्रमा विवनकार क्या पंक्ति है इसलिए इदम अन्का पिर्थ्थिय khi चेतन रूप सत्य और अविद्या वर्थिट्थिAN रुप नित्या ग्यान दोनों में एक ताका आउपचारिक प्रेग हो गया क्योंकि ये दोनों उपादिया परसपर निरपिक्ष नहीं है परसपर सापिक्ष है इदम का अधीन होकर कही अविद्यावर्ति निकलीवी है अतेवा इदम का सापिक्ष अविद्यावर्ति होने से यह अविद्यावर्ति इदमावचिन चेतन से स्वावचिन चेतन का भेदक नहीं हो सकता है आते वे एकत्तन में भार करते हैं इस प्रकार से अभ्युक्तों के द्वरा ज्यान के बारे में अईकी ज्यान के बारे में कह गया तब पूरपश के अग्याने से अज्ञाने अध्याने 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 अध्या अजिष्टान का ज्यान से ब्रहमोत्पत्ति और अजिष्टान के ज्यान से ब्रहमनिवृत्ति नियावगनियम है और आपके अनुसर अभी आप नहीं का चेतनी एक हो जाने के कालन से रज़तावचिन जो चेतनी अविद्याकार रुत्ति जो रज़ताकार हो रखा है तदव चिंक चेतन्यों वे इदंशाव चिंक चेतन साथ आभिन्हो ने से वही हमारे लिए अद्श्चान हो गया उसी में यै है रजत जिए इसे कहों गे तो मैं कहेंगे रजत जिस अद्श्चान में है उस अधिस्टान का ज्यान से आपको रजग निवर्ति मनना चाहिए मने आपको इदम रजटम ज्यान हुआ उसमें रजट अध्यस्त है उस ज्यान का ज्यान हो जाए मने इदम रजटम ज्यान वान हम मने अधिस्टान का भी ज्यान आपको हो गया मैं रजतक ज्यान वाला हूँ यह जानने से निवर्थ होता है वो भ्रहमात्पक रजत यह नेदम रजतम ज्यान से निवर्थ होता है पूर पक्षे बड़ पकड़ता है बड़ा संदर वह कहता है आपने इस अधिष्ठान मान लिया जैसे घटक ग्यान में घटक आजिश्टान ग्यान है रजटक ग्यान में भी रजटक आजिश्टान ग्यान कह दिया अजिश्टान का ग्यान होने मतलब क्या है इस ग्यान का ग्यान होना तो आजिश्टान है ग्यान का ग्यान होने मतलब क्या रज़त ज्यान वाला मैं हूं ऐसा निश्य हो जाना ज्यान का ज्यान जिसको लोगा नवियूसाह कहते है उससे भी रज़त की निवरती हो जाना चाहिए कि नियम आपका है अजिस्टान का अज्यान से भ्रहम और अजिस्टान का ज्यान से भ्रहम निवरती रुप्यादे स्वग्यान अध्यस्तवे रुप्य ज्यान से अज्याने ब्रहमुत्पत्वी अध्याने ना रुप्य ज्यान का ज्यान होने पर ब्रहम की निवर्ति शाथ क्योंकि नियम है अध्यास अज्यान ज्यान अभ्याम अध्यास असे जन्व निवर्तू राखो और नियत हत्वाथ आपका नियम है यह इतने ही नहीं हर उल्ट उल्टा ग्यान में होजाना जाइए ज्यानम रजस्टम ऐसा होना चाहिए रजस्टक ग् Alexandria ग्यानम नहीं ज्यानम रजस्टम होना चाहिए क्यों ग्यानम रिज्दम होना चाहिए क्योंकि आपके मत में क्या है यत्यत्राद्यस्तं तत्त्रीव ताधात्यापनसन प्रदियोते जो जिसमे अध्यस्त होता है वा उसे में ताधात्यों करके भासित होता है है ना अब घट किसमे इसे कई जाता है यानम्म रिजर्साइप नहीं को चाहिए अपया धेखा अब इस नहीं की यहां टुठे साइब चाहिए लिए में सुलीरा आदरर रहे हिन्शा Fish अधिष्ठान विद्या मान रहता है और रजट ग्यान का प्रदा हुआ बात में अधिष्ठान बूता जो हम वास्तिव ग्यान किसको मान रहे है इदमावचिन चेतन रुप ग्यान रुपाज जग्यान इदमावचिन चेतन रुप ग्यान ही वास्तिविक अधिष्ठान है उस आते हुआ आप इदमा वचिंचितन वुटा जग्यान है वह उसी के साथ रजटा वचिंचितन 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 व क्यान हुआ है और इत्व में चंच्छितन और रहे एसा बहुतोत्पत्तित फिले सिर्फी कि निए में अधिस्ट sec विध्यमान रहताए अधयासाथ पूरवमेव अधिस्ठान भवत्य वा इतिक नियाम है अधयास से पाले अजिष्ठान तो होता है है बिना अजिष्ठान कोई भ्रम नहीं हो सकता अब भ्रम पहले के अजिष्ठान पहले है विए ग्यून उस्तुर कोई बात नहीं फिर भी रजत रजत अज्ज्ञान दोनों ये इससे पहले है इदम आवचिन चेतन, इदम आवचिन चेतन पहले है, यजगाथ है या रजत तो रजत ज्ञान भी बहुँनं से, इदम आवचिन चेतन का प्रंटेक्ष रहा है? अचितन नहीं होआ, आज चाहिए निवiająर्ब्त रहा है हुगा, इदमावचिन चेतन रुपा जो जग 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 वानला स्प्राम नो बादिश्चान थेुए जुटे मानें पर किसको मानते हो इदम ऑच्छिन जेत्न यम्य वतू रज्ट प्रमाधिस्टान आ उसका उआपको विभासाय ग्न्य विभासाय कर दो निसे इदम का प्रकाशन कर रहे हैं इसे इनका कहना है TAC-keln, इन हुआ क्या है फिर यहां घडबड का गडबडिए द्याइवात का दितलत है रजदाकर रित्विन चेतनी मपीưa जड़ेफास् 6 रिटाकर अभच्शिन चयतनी था वो क्या हो गया था दैवात इदमा अवचिन चेतने के साथ एकिपूद हो गया था इसलब को भ्रम हो रहा है इदमा का अवचिन चेतने को अधिस्ठान ना मान करके रज़ता का अवचिन चेतने को रज़त का अधिस्ठाना मान बैठे हो पहले से हम का चुको है अधिस्ठान के लिए उपाद्य के अपिक्षा नहीं है कि सीभी चीजी चाहते है öl्द"... जब प्रकाशन ज्ञान पता है तक प्रकाशन होता यहीं है कि अभिवक्त कर इसे सफ &em कैंट सब्सक्राइब से अब द्यायवressy इसकतण है यह दो अभिवक्त कर Shake आपादी हो कर गे उसे चेतने प्रकासट करें प्रकाशन होने से पहले अजिष्ठान विद्यमाने उसका ज्ञान नहीं हो रहा है कि अनवेव साहिमें और उसका ज्ञान हो एविन भ्रह्म निवरत्नी होता है इसलिए करते हैं नईतावता ब्रह्मादिष्ठानुत्वित दपेक्षा येतावता दैवात बले एकी बूत हो गया दोनों चेतन्या इसका मदब यहां नहीं इतने मात्र से यह जो आपका ब्रह्मादिष्ठानुत्व के लिए रजदावचिंचितन रुपा जो उत्पन्नक इसके अपक्षा नहीं है येतावता ब्रह्मादिष्ठान के लिए रजदा करण व्रद्द देवाचिंचेतन्या रुपा ज्यान और उसके विशे रजद किसी कीभी अपक्षा अदिष्ठान के लिए है नहीं थसे चाख ब्रह्मविरोधि शुक्तित्वात्याकारिणत उसे शुक्तित्त अत्याकारेन जो अज्ञान है वही भ्रह्म का कारण है। तेन अकारण ज्ञान भ्रह्म निवर्तिकम। उसे शुक्तित्त अकारेन ही ज्ञान होगा तो भ्रह्म का निवर्ति होगा। कि रजताकार ज्ञान का ज्ञान दसो बार करते रहो उसे ब्रह्म निवर्त होने वाला नहीं है अधिया ज्ञानम रजत्तम इत्याकार भ्रह्म होगा तो इधम रजत्तम ही होगा इधम अधिस्टान है उपर हले होगा इसे हिदम रजत्तम होगा उल्टानी होगा तो से ब्रह्म निवर्ति नहीं होगी कि यह अधिस्टान है नहीं है आरुपित्य प्रतिति क्योंकि आजिश्टान के साथ तादात्यों करके ही आरुपित्य प्रतिति है क्या इदम्रजित्म इत्येव भ्रमाकर इसे यही भ्रमगाकर होना चाहिए अजिश्टान क्या था इदम्रजित्म इदम्रजित्म इत्येव भ्रमाकर होना चाहिए अजिश एक और बात कहता है फिर घट ज्ञान वे सिद्धा आता है ठीक है ब्रहमस्तान में तो आप विवस्ता दे दो नहीं घट ज्ञान में कैसे करोगे घट को अपने ज्ञान में द्यस्ताब कहते हो कि आपका नियम क्या है पाले सच विद्धिमान होता है उसमें दूसरी चीज़ का ध्यास होती है और घट पाला है कि घट ज्ञान पाला है इसके क्या है स्वा सन्निक्रिष्ट इंदर जन्यत स्वा ज्ञानात पूर्वब घट है आउस्वा घटावचिन चेतन रुप अजिस्ठान अलग और घटावचिन चेतन ज्ञान अलग आप मान रहे हो जो कि घटावचिन चेतन ज्ञान जो घटा करत्ती से पैदाव असनिकर से पैदाव अज्ञान और केवल घटावचिन चेतन रुप अजिस्ठान दो भिन नहीं है अलग नहीं मानता है क्योंकि उस गटावचिंचेत्य में गट्का भ्रह्म नहीं हो रहा है उमको, इसी भिन कहां से हो गया दो, अधिश्टांस भिन अध्यस्त कहां से हो गया, ंतर पर अंतर विद्या का रही है, आंतर प्रती पर अविद्या प्रती ही है, प्रमान के आपको प्रम और ब्रम है अंतर कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं बे आंग से ही तो गरजत या नो आंग से शुक्ति क्यान हो रहा है। घटक ज्यान में कह रहा हूँ उस घटक ज्यान उत्पत्ती से पहले घट विद्यमान है अत्यव उस घटक ज्यान में घट का अध्यास नहीं कह सकते यह पुरुपाश का है तत्र अध्यासो न युक्त हो तब आपकी भाशक कहेगा एक देशी बीच में अमर्त्यवचिन चेतन रुबग्याने उसके द्वारे घटक प्रकाशन नहीं हो रहा है यह प्रकाश्यों घटादिष्टान चेतने न तसनिकर्षजमिती जिसके द्वारा आप कहा रहे हो प्रकाश्यों घटादिष्टान चेतने से पौले से था ये तुम्हारा काना ठीक नहीं है नच प्रकाश्यों मने घटा दे ही घटा दिश्टान चितनी न तत सन्नी कर्ष न मिती न ये न न तत सन्नी कर्ष जम जिसके वज़े से आप उसको इंद्रिया सन्नी कर्ष जन्नी करके नहीं कह सकते हो किसको गटाजिष्टान चेतन नहीं है अतेव गटाजिष्टान चेतन अलग है और गटवरति चेतन अलग है ऐसा मानना चाहिए यह पूरपक्ष के खिलाफ एक देशी ने कहा और उचिती कह रहा है व्रिद्य चेतन नहीं है अधिश्टान के लिए है ऊस से भिन इसलिए आपको एक अधिश्टान mode अजिष्टान में भ्रम होता है यह एन अजिष्टान में प्रमा भी कि होगा क्या है इसे लिख हम वृत्ति और अजिष्ठान दो अलग नहीं मानते हैं प्रमास्नलों में यह पुरपक्ष ने उसंद 치ु में आज्यान की निव्रत्ति से हुआ और आवर्ण का भंग उसने करा है सब का कोई दूसरा तो है नहीं अपाले क्या था ये शुक्ति में आवर्ण भंग नहीं हुआ रजट अज्ञान हुआ फिर उत्तरकाल में आप प्रवर्टियादी किसी माध्यम से भी क्या हुआ हुआ आवर्ण भंग दूसरे से हुआ था तब टेटने गरेन जो गहां जिलिए काता है अग्ज्यान रुट्व भाबाट उसी से हो गया वरत्यात्त जान से हो गया कि इसलिए भिन्यानकार आया प्रद्ष्टन क्यंद्धान के चैस्प्रमास्थाला इस लीए जी चेतनो झाल झाल